हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। छोटे छोटे से ऐसे kitchen tips शेयर करने वाले हैं जो आपके लाइफ में काफ़ी काम आसान कर देगा, साथ में समय की बचत होगी। तो दोस्तों आज का वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का मेरा फर्स्ट आइडिया है, फर्स्ट टिप्स है, वो है मिक्सी जार को लेकर। देखिए मिक्सी जार में हम कभी कभी क्या होता है कि लहसुन प्याज भी पीस देते हैं और मसाला पीसते हैं डेली ही, तो क्या होता है कि इसका स्मेल ना जल्दी नहीं जाता है, लहसुन प्याज का स्मेल जल्दी नहीं जाता है दोस्तों। इसको हटाने के लिए देखिए यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, देखिए थोड़ा सा ले लिए एक बाउल में हम पानी और ले लेना है न्यूज़पेपर, और इस तरीके से न्यूज़पेपर को हमें डाल के आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। तो सारा देखिएगा जो लहसुन प्याज का स्मेल है सारा ख़त्म हो जाएगा। और अगर अगर, अगर आपके पास टाइम है तो इसे ओवर टाइम नाइट रात भर के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद रात भर छोड़ने के बाद यही पेपर से अच्छे से इस तरीके से हमें साफ़ कर लेना है। तो जितना भी लहसुन प्याज का जो स्मेल है सारा ख़त्म हो जाता है। अगर टाइम नहीं है आपके पास तो पेपर को तुरंत ही फुला के और मिक्सी जार में पीस दीजिए, तो उससे भी स्मेल बहुत ही अच्छा ख़त्म हो जाता है। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों कोल्ड ड्रिंक के बोतल को लेकर। देखिए हम आज बनाने वाले हैं अपने घर के लिए, किचन के लिए खूब बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर, जिसमें कई सारे सामान हम रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम ले लिए हैं मोमबत्ती एक, और मोमबत्ती को जला लिए हैं। और उसके बाद हमें लेना है, अगर बोतल बड़ा लेना चाहते हैं या बड़ा ले सकते हैं, छोटा हमें बनाना चाहते हैं तो छोटा। तो हम यहाँ पे आइडिया आप लोगों को बता दे रहे हैं। इस ढक्कन को हमें सिर्फ इस तरीके से देखिए थोड़ा सा हल्का धाह दिखाना है, यानी कि पिघलाना है हल्का सा, थोड़ा सा गर्म कर लेना है। गर्म जब ढक्कन हो जाए तो यहाँ पे कोई नोकीला सा ले लीजिए सामान और इसको इस तरीके से देखिए अलगाते हुए और हमें एक होल बना लेना है बढ़िया से। ये देखिए जो ढक्कन में जो हम गर्म किए ना, ये देखिए बढ़िया से एकदम से अलग गया है मेरा ढक्कन। और ये देखिए हम छेद भी एक बना लिए हैं। तो ये मेरा ऑर्गेनाइज़र बनकर हो गया तैयार। तो चलिए दोस्तों अब हम जो मोमबत्ती है उसे बुझा देंगे और इसे जो थोड़ा सा कालिख लगा हुआ है इसे पोंछ लीजिए। और पोंछने के बाद इसे हम यूज़ करने वाले हैं देखिए बोतल में। जैसे कि दोस्तों देखिए वो जो थोड़ा सा निकल गया ना, इसमें कुकिंग ऑयल रख सकते हैं। तो कुकिंग ऑयल गिराने में बहुत ही अच्छा होगा। ये बन गया है बहुत ही अच्छा जुगाड़। तो यहाँ पे हम पानी भर के देख दिखा रहे हैं आप लोगों को कि देखिएगा कितना अच्छा से जो पानी गिरेगा। इसी तरीके से कुकिंग ऑयल रखिएगा तो सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं तो हम लोग कड़ाही में ना डालने में बहुत ही आसान होगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। या बच्चे के लिए किस जो केचप वगैरह रखते हैं वो भी रखने में काफ़ी अच्छा होगा। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया, अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है, यहाँ पे एक हम ढक्कन ले लिए हैं। इस ढक्कन में हम बनाने वाले हैं बरसात के टाइम के बहुत ही बढ़िया सा बड़ी जुगाड़ बता रहे हैं दोस्तों।
कि काफ़ी हमारे घरों में ना एकदम से बैड स्मेल आते रहता है बरसात के टाइम में, कितना भी साफ़ सफाई रखते हैं फिर भी। तो यहाँ पे ढक्कन में ना डाल दिए हैं पहले एक चम्मच जितना हम बेकिंग सोडा, उसके बाद डाल दिए हैं कोई अच्छी फ्रेगनेंसी वाला टेलकम पाउडर डाल दीजिए, और कोई परफ्यूम है तो थोड़ा सा परफ्यूम भी डाल दीजिए इसमें। और ये मेरा बहुत ही अच्छा रूम फ्रेशनर जैसा बनकर हो गया है तैयार। तो यहाँ पे इसे हम इसको कवर कर देंगे एल्युमिनियम फॉइल से। एल्युमिनियम फॉइल से कवर करने के बाद इसमें हम एक रबड़ लगा देंगे ताकि ये टाइटली बंद हो जाए अच्छा से। तो यहाँ पे ये हम लगा दिए हैं। उसके बाद सेफ्टी पिन से इसमें हम छोटे छोटे से होल बना लेंगे, आठ दस इसमें होल बना लीजिए ताकि जो हम इसमें सामग्री डाले हैं उसकी खुशबू, भीनी भीनी सी खुशबू बाहर निकलते रहे। तो ये दोस्तों मेरा हो गया बनकर रेडी। तो इसे हम कहाँ यूज़ करने वाले हैं चलिए बताते हैं। जैसे कि रूम में कहीं पर भी रख सकते हैं इसे, रूम में से बैड स्मेल आ रहा है बरसात के टाइम में तो कहीं पर भी रख दीजिए। नहीं तो जैसे कि हमारे कपड़े से ज़्यादा सीलन की बदबू आती है बरसात के टाइम में, अलमीरा में इसे रख दीजिए। ये जो सोल्यूशन बनाए हैं ना एकदम से, इससे पूरा जितना भी सीलन की बदबू आती है, बैड स्मेल आता है, सारा ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से अलमीरा में रख के कहीं पर भी और दरवाजे को बंद कर दीजिए। आइडिया अच्छा लगता लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों स्विच बोर्ड को लेकर। देखिए हमारे घर में अगर कहीं नीचे स्विच बोर्ड दिया रहता है और हमारे हमारे घर में ना छोटे छोटे अगर बच्चे होते हैं तो छोटे बच्चे ना उंगली घुसा देते हैं स्विच बोर्ड में, तो लाइन मारने का, करंट लगने का बहुत ही डर है, धोखा होने का। तो जब स्विच बोर्ड हमारे घर में नीचे अगर दिया हो और उसे हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए बिंदी ले लीजिए दोस्तों, जो बड़ा सा बिंदी होता है ना, उस बिंदी को इस तरीके से होल को, जो थ्री प्लग होता है उसे होल को बंद कर दीजिए बिंदी को चिपका के। और बच्चे अब कितना भी उंगली को डालते रहेंगे उंगली नहीं जाएगा और दुर्घटना होने से बचेगा। तो ये बहुत ही दोस्तों पर्सनली बहुत ही ये टिप्स आइडिया बहुत ही अच्छा लगा हमें, क्योंकि हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे नटखट होते हैं। तो इस तरीके से देखिए आप लोग को भी ये आइडिया ज़रूर पसंद आएगा। आइडिया पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
दोस्तों आज का टिप्स एंड ट्रिक कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में, और नहीं हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, ताकि इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाली वीडियो लाती रहूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।